आपने student of the year, Bhediya, street dancer जैसी फिल्में देखी होंगी और इन फिल्मों से लोगों को दीवाना करने वाले वरुण धवन ने बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जगह अपनी बना ली है। फिल्म मेकर डेविड धवन के बेटे वरुण धवन ने साल 2012 में रिलीज़ की गई करण जौहर की directorial film student of the year से बॉलीवुड डेब्यू किया था और कुछ ही सालों में वो भारत के हाईएस्ट पेड एक्टर में से एक बन गए और अब तक बॉलीवुड में कई हसीनाओं के साथ कई फिल्मों में नज़र भी आ चुके हैं। आज वरुण धवन का बर्थडे है। ये एक्टर आज 37 साल के हो गए हैं, लेकिन बतौर वो इस इंडस्ट्री में फिल्म मेकर के बेटे होने के बावजूद भी उनका करियर आसान नहीं रहा। शुरू से ही वो काफ़ी चीज़ों को लेके और हीरो बनने को लेके एक्टिव रहे हैं। चलिए आज हम इस स्टार के बारे में आपको कुछ खास बातें बताते हैं जो आपको नहीं पता होंगी। नमस्कार, मैं हूं अनुज शर्मा और आप सभी देख रहे हैं TV9 Bharatvarsh. Varun Dhawan का जन्म पंजाबी हिंदू परिवार में हुआ था। उन्होंने नॉटिंघम टेंट यूनिवर्सिटी से बिजनेस स्टडीज़ में ग्रेजुएशन की थी। एक्टिंग में आने से पहले करियर की बात करें तो उन्होंने Shahrukh Khan starrer film my name is Khan 2010 में करण जौहर के असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम किया था। इसके बाद करण जौहर की ही film student of the year से एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा था। इस फिल्म के जरिए आलिया भट्ट और सिद्धार्थ मल्होत्रा ने भी बॉलीवुड में डेब्यू किया था। करण की ये फिल्म सक्सेसफुल भी रही और उनकी कास्ट भी काफ़ी सक्सेसफुल रही और आज वो काफ़ी काम कर रहे हैं और इस फिल्म ने काफ़ी अच्छी कमाई भी की थी। शायद आप लोग ये नहीं जानते होंगे वरुण धवन के बारे में कि मात्र 10 साल की उम्र से ही वरुण धवन को हीरो बनने का काफ़ी शौक था और इसका सबूत इस बात से मिलता है कि सिर्फ 10 साल की उम्र में होने के बावजूद एक महिला पर अत्याचार करने वाले शख्स को उन्होंने मज़ा चखाया। चलिए आपको बताते हैं कि किस्सा क्या है। एक रिपोर्ट की माने तो एक बार वरुण धवन को अपने पड़ोस से किसी महिला की चीखने की आवाज़ आई थी, तो उस समय वरुण धवन सिर्फ 10 साल के थे। उन्होंने तुरंत 100 नंबर पर कॉल किया और उस इंसान को पकड़वाया जो कि एक महिला पर अत्याचार कर रहा था। डेविड धवन के बेटे होने के बावजूद वरुण धवन ने फिल्मी दुनिया में अपनी एक अलग ही पहचान बनाई है। उन्होंने मैं तेरा हीरो 2014 में की, उसके बाद हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया 2014 में और बद्रीनाथ की दुल्हनिया 2017 में, दिलवाले शाहरुख खान के साथ 2015 में फिल्म की और ऐसी ही कई तमाम फिल्में वरुण धवन कर चुके हैं और अब Varun Dhawan film Baby John में नजर आएंगे। काम के अलावा वरुण धवन इन दिनों अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी काफ़ी चर्चा में हैं। दरअसल वो और उनकी वाइफ नताशा दलाल अपने पहले बच्चे का welcome करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। हाल ही में नताशा का बेबी शावर हुआ था जिसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुई थी। आपको ये खबर कैसी लगी और ये वीडियो कैसी लगी हमें हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए आप सभी बने रहे TV9 bharatvarsh के साथ।